तो यकीन मानिये, आपके उम्र लगभग रुख जाएगी, आपके सेल्लिला रेज लंबे समय तक स्थिर रहेगी. आज जैसे जैसे समाज ज्यादा से ज्यादा समपन्न हो रहे हैं, वो उतना ही बुरा खाना खा रहे हैं. भारत में गाव के लोग जिसे छूते भी नहीं हैं, बड़े शेहरों में लोग वैसा खाना खा रहे हैं, वैसा भोजन यानि आज पश्ची में समाज जो चीज़ें खा रहे हैं, वो कम से कम 30 से 60 तिन पुरानी होती हैं. योग में भोजन को सात्विक, राजसिक या तामसिक मानते हैं. तमस यानि जड़ता. अगर आप तामसिक भोजन खाएंगे, तो आपमें जड़ता आ जाएगी. जड़ता का मतलब बसालसी होना नहीं है. जड़ता यानि कुछ चीज़ें धीमी हो जाएगी. यानि सिस्टम में पुनर निर्मान जल्दी नहीं होगा. आज आप जानते हैं कि दिमाग से अच्छा काम लेने के लिए सबसे जड़ूरी ये है कि दिमाग में नए सेल्स या कोशिकाएं जीवन भर जल्दी बनती रहें. अगर आप तामसिक भोजन खाते हैं, जो आपके शरीर या आपकी उर्जा में जड़ता पैदा करता है, तो आप धीरे धीरे चीज़ों का अच्छे से अनुभव नहीं कर पाएंगे. सबी ये समझते हैं, तभी वो कोका कोला के प्याले या कॉफी या शराब या कुछ और पीते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि इसे संतुलित करना जरूरी है, तो ये संतुलन लाने का बचकाना तरीका है. यानि पहले गलत चीज़ें खा कर, फिर उसे सही चीज़ों से ठीक करना. दुनिया में सबसे ज्यादा एंटेसिड दवाईयां, दुनिया के लगभग 60 प्रतिशत एंटेसिड अमेरिका में बेचे जाते हैं, जहां दुनिया के सबसे अमीर लोग हैं, यानि वहां कई विकल्प हैं, वो बहतरीन खाना खा सकते हैं, पर नहीं, वो सबसे खराब खा क्योंकि commercial business, आपका भुजन तै कर रहे हैं, आप सचेत होकर कुछ नहीं खा रहे हैं, मान लीजे, लोग ताजा खाना खाने लगें योग संस्कृती में अगर आप कुछ पकाते हैं, तो उसे ज्यादा से ज्यादा डेड़ घंटे में खा लिया जाता है, नब्बे मिनिट से पहले उसे खा लेना चाहिए, उसके बाद भुजन को नहीं चुआ जाता, क्योंकि उसमें तमस आने लगता है, यानि जड़ता होगी आप प्रयोग करना चाहें तो कर सकते हैं, एक सप्ताह तक ताजी चीज़ें खाएं, और फिर कोई प्रोसेस्ट चीज़ खाएं, जो एक दो महीने तक रखी गई हो, आप सरीर में सतर तक अस्तर देखेंगे, आप इसे खुद अनुभव कर पाएंगे, ये सेल्स ये कोशिक पायाम हैं, अगर आपके शरीर की हर कोशिका या सेल में ओजस हो, तो यकीन मानिये, आपके उम्र लगभग रुख जाएगी, आपके सेल्लुलर रेज लंबे समय तक स्थिर रहेगी, मुझ पर कुछ टेस्ट किये गए हैं, और वो कह रहे हैं कि, मेरी सेल्लुलर उम्र पच कर सकते हैं, बस बुनियादी बातों पर ध्यान देना होगा, भुजन से एक और चीज जुड़ी है, जिसे विरुद्धाहर कहते हैं, यानि अगर आप एक चीज खाकर कुछ ऐसा खाते हैं, जो उसके खिलाफ काम करता है, तो शरीर में जंग छिड़ जाएगी, पाचन प्र अकेला उतना नुकसान नहीं पहुँचाएगा, पर उसे चावल और घी, यानि बिर्यानी के साथ खाने में ज्यादा नुकसान होगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें एक दूसरे के खिलाफ हैं, इसी वज़े से कोई भी मासा हरी चीज और दूद या दूद से जुड़ा भ भूजन पेट की थैली में धाई घंटे से ज्यादा नहीं रहना चाहिए, धाई घंटे में वो बाहर चला जाना चाहिए और पेट खाली हो जाना चाहिए, भूक नहीं लगेगी, पेट खाली रहेगा, ये अच्छा है, हम पेट को हमेशा खाली रखना चाहते हैं, क्योंकि तब हर चीज पहतर काम करती है और पेट की सेहत को आज बिलकुल नजर अंदास कर दिया गया है अगर आप पेट को साफ नहीं रखते तो मन को संतुलित रखना बहुत मुश्किल है तो आयूरवेद और सिद्ध में अगर आपकी रातों की नीन डिस्टर्ब हो रही है आपको कोई परिशानी है या कोई मानसिक समस्याएं है तो सबसे पहले ये शुद्धिकरण किया जाता है पेट की सफाई से अचानक संतुलन महसूस होता है तो ईशायोग केंदर में हम सुभा नीम और हल्दी की एक छोटी गोली खाते है इसके कई पहलू है ये आपके सिस्टम पर कई तरह से असर डालती है सबसे पहले तो ये खाने से आपका पाचन तंत्र या सिस्टम साफ रहेगा कर दो कर दो है